बहुत बड़ी खबर तीन करोड नए घर बनाई जाएंगे मोधी कैबनेट में सबसे पहली कैबनेट की बहुत महतपूर्ण बैचक में ये बहुत बड़ा नेड़े लिया गया है मोधी कैबनेट का बड़ा फैसला है मोधी क्याबनेट की पहली बैचक में ये महतपूर्ण फैसला की तीन करोड नए घर बनाई जाएंगे तो आपको बता दे कि ये यूजनाई पहले से ही जली आ रही है और इन यूजनाओं की तहत विकास कैसे देश में किया जाए इस पर आज क्याबनेट की बैचक हुई और इस बैचक में ये सबसे पहले बहुत ही महतपूर्ण ने लिया क्या है कि तीन करोड नए घर केंद्र सरकार की तरह से देश भर में अलग-अलग जगों पर बनाई जाएंगे पीमावास यूजना के तहट तो तीन करोड ये संख्या बहुत ही अधिक है और हमारे समधाता पटना से आनन्द एक बार फ़र हमारे साथ जोड़ चुके आनन्द ये बहुत ही महतपूर फैसला है बीमावास यूजना को लेकर प्रधान मंत्री की पहली कैबिनिट की पहली बैट्रक में ये निर्ने लिया क्या है कि तीन करोड नए घर जगा-जगा पर बनाई जाएंगे देखें सोभी निश्ट तवरपा और प्रधानमत्यी ने पहले ही साफ कर दिया था कि पहले सौव दिन का एजंड़ा उन्होंने तेय कर लिया था rimकर लिया अं वंहोंने क्या कुछ करना है और उन्होंने पहले ही कहा था कि इस बार देस कई नया फैसले देखेगे जो बहुत मत्पूर होगा तीन करोड घर बनाने का मतलब साफ है कि प्रधानमत्री इसके पहले भी लगातार अपने चुनावी भासन में कहा करते थे कि उनका लक्ष है कि देश में कोई भी बेगहर न रहा है और तीन करोड का टार्गेट उन्होंने सेट कि बात करें चुनावी जन्सवाओं की तो उस दौरान भी प्रधानमंत्री की तरफ से बार-बार गरीबों का विकास किसानों के विकास की जर्चा की जा रही थी तो पहले किसान को लेकर फैसली लिए गये और अब जिनके पास घर नहीं है जिनके पास रहने के लिए आश्रे नहीं उनके लिए ये बहुत ही महत पूर्ण ने सरकार की दरस से लिया गया है बिल्कुल सोभी आपने बिल्कुल सहा का पहले उन्होंने किसानों को लेके फैसला किया उसके बाद अब गरीबों को लेके फैसला किया दो महत्पुन बात और भी हो सकती है कि आनेवल समय में महिलाओं को लेके भी कुई बड़ा फैसला हो सकता है इसके लावा रोजगार के मुद्दे पे भी युवाओं के लिए भी कुछ बड़ा फैसला लिया जा सकता है तो प्रधानमंती ने पहले ही साफ कर दिया था कि उन्होंने सौ दिन के एजंडा सेट किया था कि जैसे ही मैं मेरी नई सकार बनेगी और सौ दिन के एजंडा उन्होंने सेट करके अपने तमाम नए सायोगियों को भी एक साफ साफ पैसस दे दिया गया